हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। तो इसमें आज हम आपको बताने वाले हैं चेहरे से दाग धब्बों को हटाकर चेहरे के रंग को साफ गोरा बनाने का एक बेहतरीन सा आसान तरीका, जो एकदम बिल्कुल नेचुरली है, जिससे आपकी त्वचा को यानी कि स्किन को कोई भी नुकसान नहीं होगा, बल्कि आपकी स्किन दिन ब दिन निखरती जाएगी। जितना आप इस नुस्खे का इस्तेमाल करेंगे अपने चेहरे पर, उतना ही चेहरा आपका और भी अच्छा होता जाएगा। तो इसको बनाने के लिए शुरू करते हैं, जिसमें हमें सबसे पहले लेना है बेसन यानी कि ग्राम फ्लोर, जो कि आसानी से आपको मिल जाएगा आपके रसोई घर में। और रसोई घर में अगर नहीं है तो आप मार्केट से ला सकते हैं बड़ी ही आसानी से। तो आपको एक चम्मच बेसन लेना है। बेसन हमारी त्वचा को क्लीन करता है, चेहरे के दाग धब्बों को हटाता है व स्किन को मुलायम बनाता है। उसके बाद में दूसरी चीज़ आपको लेनी है दही यानी कि कर्ड। दही हमारे चेहरे को यानी कि स्किन को मॉइस्चराइज़ करता है और स्किन को लाइटन वाइटन भी बनाता है। तो एक चम्मच दही लेना है, एक चम्मच बेसन लेना है। उसके बाद में नेक्स्ट आपको गुलाब जल लेना है। कोई भी अच्छी ब्रांड का आप गुलाब जल लीजिएगा जो आपकी स्किन को सूट करता हो। तो हमें एक चम्मच गुलाब जल लेना है। तीनों ही चीज़ें हमारी इक्वल हो गई हैं, यानी कि क्वांटिटी इनकी बिल्कुल बराबर है। आपको एक एक चम्मच तीनों चीज़ें लेनी है। उसके बाद में आपको विटामिन ई का कैप्सूल लेना है, जो आपको मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। तो इसके अंदर का जेल आपको निकाल लेना है आसानी से। ये हमारी स्किन को बहुत ही अच्छे से ग्लोइंग बनाता है और स्किन को टाइट करता है और बहुत ही अच्छा लुक देता है हमारे चेहरे को। और इन सब चीज़ों को अब आपको अच्छी तरह से मिक्स करके इसका पेस्ट सा तैयार कर लेना है, यानी कि ये एक फेस पैक रेडी हो जाएगा जो बिल्कुल आपकी स्किन को नेचुरली गोरा बनाएगा, स्किन को लाइटन वाइटन करेगा, चेहरे से दाग धब्बों को रिमूव करेगा। तो ये हमारा फेस पैक रेडी हो चुका है बन करके। अब इसको लगाने का तरीका बड़ा ही आसान है। आपको अपने चेहरे को सबसे पहले पानी से धो लेना है, फिर उसके बाद इस पैक को आप एक अच्छी सी लेयर लगा लीजिए अपने पूरे फेस पर, नेक पर भी लगाइए यानी कि गर्दन पर, चेहरे पर, दोनों पर लगाइए अच्छी तरह से। लगाने के बाद में आपको 10 मिनट तक इसको सूखने के लिए छोड़ देना है, फिर आप चेहरे को धो लीजिए। ऐसा करने से जल्दी आपका चेहरा गोरा हो जाएगा।